आज सबका मन हो रहा था रेस्टोरेंट जैसा खाना खाने का, लेकिन जिसमें तेल की मात्रा कम हो, क्योंकि होली के अवसर पर इतने ढेर सारे तेल वाले पकवान बनाए गए थे जिन्हें खा कर के सब लोग बोर हो गए थे। तो आज सबका कुछ अच्छा खाने का मन कर रहा था, लेकिन बहुत ही कम तेल से बना हुआ। साथ में हमने इन चावलों के जो रायता बनाया है उसमें बघार नहीं लगाया है, उसके बावजूद बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज के खाने की रेसिपी। यहाँ पर हमने ली है दो कप सोया बड़ी। तो इनको हमें भिगाना है क्योंकि हम पहले से भिगाना भूल गए थे। इसमें आधा लीटर गर्म पानी डाल देंगे। अब इन्हें हम धीमी आंच पर रख देंगे, दो मिनट तक इन्हें बॉयल करेंगे। तब तक हम इधर दूसरी तैयारी कर लेते हैं खाना बनाने के लिए। यहाँ पर हमने 500 ग्राम ताज़ी मटर ली है। अभी तो फ़िलहाल मटर मिल जा रही है, अगर नहीं मिल रही है तो आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। यदि आपके यहाँ हरा मटर इस टाइम मिल सकता है दोस्तों तो हरा मटर ही डालिएगा, स्वाद बढ़ जाएगा खाने का। तो देखिए इधर मटर को हमने धुल लिया है और सोया बड़ी को निकाल कर रख दिया है ठंडा होने के लिए। अब इसी कढ़ाई में दो कप ये मटर डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। इनका हरा कलर बना रहे और थोड़ी सी मिठास के लिए आधा चम्मच चीनी और थोड़ा सा नमक डाला है। अब इन्हें दो मिनट के लिए उबाल लेंगे ताकि ये मटर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएं। बस इन्हें ज़्यादा नहीं गलाना है, थोड़ी सी कच्ची ही रहती हैं। जब तक मटर उबल रहा है हमने यहाँ पर थोड़ी सी ये ली है बीन्स। इनको एकदम पतला पतला कट करेंगे। इनको थोड़ा सा तिरछा कट करने पर ये पतली हो जाती हैं और इनकी लंबाई भी रहती है। तो देखिए इस तरीके से हमने इनको कट किया है, देखने में अच्छी लगती हैं और जल्दी पक जाती हैं। इधर मटर बॉयल हो गया है तो इसे छान लेंगे और फिर से हमने कढ़ाई में डाल दिया है दो लीटर पानी। अभी पानी की मात्रा ज़्यादा रख रहे हैं क्योंकि अब हम चावलों को पकाएंगे। तो देखिए हमने 500 ग्राम चावल लिया है, ये बासमती पुलाव राइस है। मिक्स वेजिटेबल पुलाव खिला खिला देखने में अच्छा लगता है और पकने के बाद में ये चावल थोड़े लंबे हो जाते हैं, आपस में चिपकते भी नहीं हैं। चावलों को धुल करके पाँच मिनट के लिए हमने पानी में भिगा करके रख दिया था। उसके बाद जब ये कढ़ाई का पानी गर्म हो गया है तब हमने इसमें चावल डाले हैं। चाहें तो आप 10 से 15 मिनट भी चावल को भिगो कर रख सकते हैं ताकि उबालते समय इन्हें ज़्यादा ना पकाना पड़े। थोड़ा सा हमने चावल की मिठास के लिए चीनी और नमक डाला है ताकि चावल सफ़ेद बने। दो हमने इसमें तेज़ पत्ता डाल दिया है। अब इन्हें पकने के लिए छोड़ देते हैं। बीच-बीच में इन्हें चेक कर लेंगे और चला देंगे कलछी से ताकि ये आपस में चिपके ना।
अभी हमने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, इनको बारीक लच्छों में कट कर लिया है और ये आपस में चिपके ना रहें तो इस तरह से इन्हें अलग कर लेंगे। तकरीबन दो मिनट हो गया है चावल को पकते हुए। इन्हें जब दबाते हैं तो इस तरह से ये चावल टूट जाता है, हल्का सा बीच में कच्चा है। लगभग 80 परसेंट तक चावल ये कुक हो चुके हैं तो आंच को बंद कर देंगे और इन्हें इस तरह से छान लेंगे। नीचे हमने प्लास्टिक की टोकरी रखी है और ऊपर से एक कॉटन का कपड़ा लगा लिया है ताकि इनका सारा पानी फटाफट निकल जाए और इन्हें ढक करके रख देंगे ताकि ये चावल ठंडे ना हो। तब तक हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर दो कप तेल गरम किया है खूब अच्छे से और इसमें हमने ये जो प्याज के लच्छे हैं डाल दिए हैं। अब इन्हें फ्राई करना है हमें। और इधर ये देखिए सोया बड़ी ठंडी हो गई हैं तो इनमें जो थोड़ा बहुत पानी निकला है इन्हें इस तरह से निचोड़ करके इनका पानी हटा देंगे और सोया बड़ी को अलग कर लेंगे। प्याज अच्छे से गोल्डन फ्राई हो गया है तो इन्हें हम निकाल लेंगे तेल से बाहर। और इसी गरम तेल में ये सोया बड़ी डाल करके इन्हें भी फ्राई कर लेंगे। सोया बड़ी को थोड़ा सा ही फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे वरना ये खाने में चिंगम जैसी लगने लगती हैं। जब इन्हें हाफ फ्राई करते हैं तो ये खाने में सॉफ्ट रहती हैं। सोया बड़ी निकालने के बाद हमने इसमें खड़े साबुत गरम मसाले डाले हैं, दो चक्री फूल और चार से पाँच लौंग, दस से बारह काली मिर्च और एक चम्मच स्याह जीरा और एक दालचीनी का टुकड़ा, छोटी इलायची। इसका वीडियो मिस हो गया था तो ये सारे मसाले आप इसमें खड़े वाले ज़रूर डालिएगा, इससे स्वाद अच्छा आता है पुलाव में और खुशबू बढ़ जाती है। अभी इसमें हमने जो काट करके बीन्स रखा था उसको डाला है और गाजर को डाला है। इन सब्जियों को तेज़ आंच पर कुछ सेकंड के लिए भून लिया है और अभी इसमें शिमला मिर्च को डाल देंगे। गाजर और बीन्स को थोड़ा सा पकने में टाइम ज़्यादा लगता है, इसीलिए इन्हें पहले हमने पका लिया है। शिमला मिर्च जल्दी पकता है तो इन्हें बाद में डालेंगे। सब्जियों की मिठास कम करने के लिए इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। जैसे सब्जियों में नमक डालते हैं उतना नमक बिल्कुल नहीं डालना है, वरना पुलाव ख़राब हो जाएगा। बस इन सब्जियों की मिठास कम करने के लिए हमने इसमें चार से पाँच चुटकी नमक डाला है। और सब्जियों में जो पानी होता है वो भी निकल जाता है सारा। उसके बाद हमने इसमें उबला हुआ मटर और फ्राई किया हुआ सोया बड़ी डाला है। तेज़ आंच पर कुछ सेकंड भूना है और अभी इसमें ये हमने जो चावल साइड में रखे थे ढक करके, इन्हें इसमें डालेंगे। थोड़े थोड़े करके डालेंगे और मिलाते जाएंगे इन्हें बढ़िया से। आंच को हमने धीमा ही रखा है, तेज़ आंच बिल्कुल नहीं करेंगे, नहीं तो चावल में जो थोड़ा बहुत पानी है वो सूख जाएगा। इन्हें बढ़िया से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा चावल डाल करके। इकट्ठे सारा चावल डाल देते हैं तो ये टूट जाता है और अच्छे से मिक्स भी नहीं हो पाता है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा चावल डाल करके मिक्स कर लिया है और सबसे बाद में हम इसमें प्याज डालेंगे। हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे ताकि चावल टूटे नहीं।
तो सारे प्याज को चावलों में बढ़िया से मिक्स कर देंगे। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं और बाकी सारी सब्जियों को इसमें डाल सकते हैं। इसे एक बार अच्छे से कढ़ाई में बिठा देंगे, मतलब सेट कर देंगे। उसके बाद हमने लिया है दो चुटकी फूड कलर और इसमें दो चम्मच पानी डालेंगे। वैसे तो ढेर सारी सब्जियों के साथ में ये पुलाव देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन हमारे यहाँ थोड़ा सा इसे कलरफुल बनाते हैं, बच्चे बहुत पसंद करते हैं। तो ये कलर हमने तीन जगह इस तरह से डाल दिया है। पूरे चावलों पे नहीं डालिएगा वरना पूरी कढ़ाई का चावल ऑरेंज कलर का हो जाएगा। इसमें सफ़ेद भी रहे, ऑरेंज कलर भी रहे, तो हमने तीन जगह पर दो दो चम्मच ये कलर वाला पानी डाल दिया है। अब इसे दम पर रखेंगे दो मिनट। आंच को धीमा कर देंगे और कायदे से ढक्कन को बंद कर देंगे। यदि नीचे चावल चिपक रहे हैं तो आप तवा रख दीजिए, उसके ऊपर कढ़ाई रख दीजिए, तो नीचे का चावल जलता नहीं है। मिक्स वेजिटेबल पुलाव का स्वाद बढ़ जाता है सौ गुना ज़्यादा जब इसे खाते हैं इस मिक्स वेजिटेबल रायते के साथ। इसे दाल के साथ में और सब्जी के साथ में खाएंगे तो इसका स्वाद बिल्कुल नहीं अच्छा लगता है। चाहे तो आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन स्वाद अगर बढ़ाना चाहते हैं तो ये रायता ज़रूर बनाइएगा इसके साथ में। और गर्मियों में ये रेसिपी बेहद लाजवाब लगती है। एक लीटर ताज़ी गाढ़ी और कम खट्टी दही लेंगे, इसे बढ़िया से फेंट लेंगे ताकि बाद में इसमें जब ये सब्जियां मिक्स करें तो इसमें पानी ना छूटे। कद्दूकस किया हुआ गाजर, खीरा और प्याज यदि आप नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। टमाटर, इसमें काला नमक और सफ़ेद नमक अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। काली मिर्ची का पाउडर और हरी मिर्ची यदि बच्चे नहीं खाते हैं तो इसे भी स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं। भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। अब इसे मिला लेते हैं। दही को जब बढ़िया से फेंट करके इसमें सब्जियां शामिल करते हैं तो ये दही पानी नहीं छोड़ता है, क्योंकि हमने इसको अच्छे से फेंट जो लिया है। और एकदम गाढ़ी दही लेते हैं तो ये रायता और भी मज़ेदार लगता है खाने में और देखने में। ऊपर से ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती और इस रायते का स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें तड़का लगाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। ये रायता ऐसे ही खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। चाहे तो आप इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डाल सकते हैं। रायते को थोड़ा सा ठंडा करने के लिए फ्रीज़ में रख देते हैं। इधर पुलाव को चेक कर लेते हैं। तो देखिए, जब इस ट्रिक से कलर को डालते हैं चावलों में तो पूरे चावल कलरफुल नहीं होते हैं, थोड़े से ऑरेंज कलर के होते हैं और थोड़े से वाइट कलर के रहते हैं। जब हम इन्हें सर्व करते हैं तो हल्के हाथों से इन्हें मिक्स कर लेते हैं। दम पर जब चावलों को पकाते हैं तो ये पक भी जाते हैं और गलते भी नहीं हैं। तो चलिए अब इन्हें हम सर्व कर लेते हैं। गर्मा गर्म ये पुलाव खाने में बेहद स्वादिष्ट लगता है।
आप प्लेट भर के ऐसे ही खा जाएंगे, बहुत स्वादिष्ट लगता है खाने में। और कम तेल में बना हुआ ये पुलाव बिरयानी तहरी को भी फेल कर देता है। एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाने का मन करेगा। और ऐसे पुलाव खाने के लिए आप रेस्टोरेंट जाते हैं, काफ़ी सारा पैसा खर्च कर देते हैं, तो आप झटपट इसे घर में ही बना सकते हैं। तो दोस्तों, जब भी आपका कुछ बढ़िया कम तेल में बना हुआ खाना खाने का मन हो या कभी मेहमान आ जाए तो आप बिना सोचे इसे बना सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन के लिए, हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी आप इसे रख सकते हैं। तो आज हमने दोपहर के खाने में इसे बनाया था, बहुत ही अच्छा लगा स्वाद। आप लोग इसे कब ट्राई कर रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह की मज़ेदार ढेरों रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और आज की वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। Bye bye.